akshay kumar ने कोविड के बाद से एक दर्जन से ज्यादा फिल्में दी है और इन फिल्मों में से महज एक या दो फिल्में ही हिट हुई है, बाकी सारी फिल्में फ्लॉप हुई है। यही कारण है कि अब akshay kumar को एक बार फिर से कॉल आउट किया जा रहा है, ना सिर्फ ज्यादा फिल्में करने के लिए बल्कि इसलिए भी कि akshay kumar की फिल्मों में कोई क्रिएटिविटी नहीं होती है, वो बस छापू काम करते हैं। अब Shahid kapoor ने अपने इंटरव्यू के दौरान एक ऐसी बात कह दी है जिसके बाद माना जा रहा है कि Shahid kapoor ने ये बात akshay kumar के लिए कही है और सोशल मीडिया पर लोग कह रहे हैं कि इससे भारी बेइज्जती akshay kumar की और कुछ नहीं है। आपको बता दें कि Shahid kapoor ने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू में उनसे पूछा गया कि इतने टैलेंटेड एक्टर हैं, इतनी अच्छी फिल्में आपने की है, आपकी सीरीज भी हिट हुई है। आपको बता दें कि kabir singh और Farzi जैसे प्रोजेक्ट्स देने के बाद तो Shahid kapoor को ज्यादा काम करना चाहिए था, उसके बावजूद वो काम कम कर रहे हैं। तो Shahid kapoor से जब पूछा गया कि वो काम कम क्यों कर रहे हैं तो उन्होंने बताया कि मैं जब एक प्रोजेक्ट में होता हूं तो पूरी तरह से उसके अंदर इन्वॉल्व हो जाता हूं, उसके लुक से लेकर उसके किरदार से लेकर। मैं वो एक्टर नहीं जो नकली मूछें लगाकर कभी ये बन जाऊं, कभी नकली दाढ़ी लगाकर वो बन जाऊं। Shahid ने कहा कि वो अपने किरदार के लिए दाढ़ी, मूछ, अपना कैरेक्टर, हर कुछ, सब कुछ रियल दिखाने की कोशिश करते हैं। और Shahid ने यह भी कहा कि इस तरह की एक्टिंग से वो कनेक्ट भी नहीं करते हैं। Shahid kapoor के इस स्टेटमेंट को अक्षय से जोड़कर देखा जा रहा है क्योंकि जब akshay kumar की पृथ्वीराज फिल्म आई थी तो वो फिल्म बहुत बड़ी डिजास्टर हुई थी और उसके बाद akshay kumar के लिए सोर्सेज ने ये भी कहा था कि akshay kumar अपने किरदार को लेकर कोई सेक्रीफाइस करने को तैयार नहीं थे, मूछे तक असली नहीं उगा सके, नकली मूछे बनाकर वो पृथ्वीराज बन रहे थे। कहाँ से असली लुक आता और कहाँ से फिल्म के अंदर जान आती। इनफैक्ट पृथ्वीराज के दौरान akshay kumar ने रक्षाबंधन फिल्म की और दोनों ही फिल्मों में लुक भी सेम रखा, इसके लिए भी वो भारी तरह से ट्रोल हुए। हाल ही में akshay kumar ने mission raniganj की, जिसके अंदर वो एक बार फिर से दाढ़ी मूछों वाले अवतार में नजर आए, फिर नकली दाढ़ी और नकली मूछ में नजर आए। फिल्म ये भी सुपर फ्लॉप रही। ऐसे में अब ना सिर्फ अक्षय की ज्यादा फिल्में करने की आदत को कॉल आउट किया जा रहा है, बल्कि अब अक्षय जो एक्टिंग के लिए ये नकलीपन यूज कर रहे हैं, ये भी उनके करियर की बर्बादी का कारण बन रहा है अकॉर्डिंग टू पीपल। आपको क्या लगता है अक्षय को अपने अंदर अब क्या चेंज करने की जरूरत है या क्या नया करने की जरूरत है ताकि अक्षय का करियर फिर से ट्रैक पर आए?